नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study with J R YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम अध्याय ग्यारह पढ़ेंगे, सहकारिता एवं उपभोक्ता सशक्तिकरण। और जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हमारे इस चैनल पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सामाजिक विज्ञान की किताबों के अध्याय पढ़ाए जा रहे हैं और अब तक हमने दस अध्याय पढ़ लिए हैं। यदि आपने वीडियोस नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से देख लीजिएगा। आज हम पढ़ेंगे अध्याय ग्यारह, सहकारिता एवं उपभोक्ता सशक्तिकरण। तो देखिए, अनुपुरा के अधिकांश किसानों के पास छोटे छोटे खेत हैं। अनुपुरा एक गांव है, वहाँ के जो किसान हैं उनके पास कैसे खेत हैं? छोटे छोटे खेत हैं। वहाँ के कुछ किसानों ने वहाँ के कुछ किसानों ने ट्रैक्टर व खेती के नए और औजार खरीदने चाहे। तो वहाँ के जो कुछ किसान हैं वो क्या चाह रहे थे कि ट्रैक्टर खरीद लिया जाए, खेती के नए नए औजार खरीद लिए जाएं। कई किसान अपनी ज़मीनों का सुधार करवाकर सिंचाई की सुविधा भी बढ़ाना चाहते थे और कई किसान ऐसे थे जो अपनी ज़मीन का सुधार करवाकर सिंचाई की जो सुविधा होती है उनको बढ़ाना चाहते थे। लेकिन परंतु कम आमदनी के कारण कोई भी किसान ऐसा नहीं कर पाया। मतलब कम आमदनी हुई, इतनी आमदनी नहीं हो पा रही थी उनकी कि वो ट्रैक्टर खरीद पाएँ और खेती के नए औजार खरीद पाएँ और सिंचाई की सुविधाएं को बढ़ा पाएँ। तो ये सब आमदनी की कमी के कारण ये सब पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, नहीं कर पा रहे थे ऐसा किसान। तो एक दिन घासी लाल नामक किसान ने चौपाल में अन्य किसानों से कहा। तो एक दिन देखिए घासीलाल ने क्या कहा चौपाल में किसानों से कि इस गांव के हम किसान लोग क्यों ना सहकारी खेती का सहकारी खेती को अपना लें। क्या कहा उसने कि इस गांव के हम जो किसान लोग हैं ना जितने भी, वो सब लोग सहकारी खेती को अपना लेते हैं। यदि हम सभी किसान अपने छोटे छोटे खेतों को मिलाकर एक कर लें और सभी अपने पास उपलब्ध थोड़े थोड़े धन को मिलाकर इकट्ठा कर लें तो खेतों को सुधरवा सकते हैं, ट्रैक्टर और अन्य औजार भी खरीद सकते हैं। तो देखिए घासीलाल ने क्या कहा कि हम जो हमारे पास छोटे छोटे खेत हैं ना, मतलब इस मान के चलिए कि जैसे ये खेत है, ठीक है, अब गांव में ये खेत हैं, ये खेत ए का है, ये खेत बी का है, है ना, और ये खेत सी का है और ये वाला जो खेत है ये डी का है। तो इस तरीके से मान के चलिए कि गांव के ये लोग हैं और इनके पास ये खेत हैं। तो घासीलाल ने क्या कहा कि जो हमारे छोटे छोटे खेत हैं क्यों ना हम इसको मिलाकर बड़ा एक खेत बना लेते हैं, खेत कर लेते हैं। और खेत के साथ साथ और क्या इसमें कहा गया है, देखिए खेतों को मिलाकर एक कर लेते हैं और सभी अपने पास उपलब्ध थोड़े थोड़े धन को मिलाकर इकट्ठा कर लेते हैं। मतलब किसी के पास थोड़ा इतना धन है, किसी के पास इतना है, तो इनको मिलाकर सबको इकट्ठा कर लेते हैं धन को। फिर खेतों को इससे क्या कर पाएंगे हम, इकट्ठा कर लेंगे तो क्या होगा, खेतों को सुधरवा सकते हैं, ट्रैक्टर और अन्य औजार भी खरीद सकते हैं। तो ये सब चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी। ऐसा किसने कहा? घासीलाल ने। तो हम में से कोई भी किसान इन बड़े खर्च वाले कार्यों को अकेला नहीं करवा सकता है। और जो किसान है इनको पता था कि हम में से अकेले तो इस काम को हम करवा ही नहीं सकते हैं, लेकिन अगर हम मिल के काम करेंगे तो करवा सकते हैं। यह सुनकर गोपाल ने घासीलाल से पूछा, आखिर मुझे इस कार्य से क्या मिल जाएगा? तो देखिए गांव में जब ये बात होती है, जैसे चौपाल में देखिए चर्चा करते हुए किसान ये आपस में चर्चा कर रहे हैं, और जब एक जना बात रखता है तो दूसरा उसकी बात सुनकर बोलता भी है कि ये इससे क्या फ़ायदा होगा, हमें इससे क्या मिलेगा, होते हैं ना विरोधी। तो ऐसे ही गोपाल ने क्या कहा कि आखिर मुझे इस कार्य से क्या मिल जाएगा, क्या तुम मेरा खेत छीनना चाहते हो? तो उन लोगों को तो यही लगा कि, कि मेरा खेत छीनना चाहता होगा कि छोटे छोटे तो हमारे पास खेत हैं और ये बात कर रहा है इनको मिलाकर एक करने की, तो यानी कि इसने तो हमारा खेत हड़प लेगा, ऐसा सोचा उन्होंने। फिर घासीलाल ने सबको समझाते हुए कहा, नहीं ऐसी बात नहीं है, मिलकर काम करने से हमारी अनेक समस्याएं दूर हो जाएंगी। फिर घासीलाल ने क्या कहा कि अगर हम मिलकर काम करेंगे तो हमारी जो बहुत सारी समस्याएं हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो दूर हो जाएंगी। इससे सभी को लाभ होगा और इससे सभी को लाभ होगा। हमारे खेतों पर सामूहिक प्रयास से उत्पादन में वृद्धि होगी, हमारा थोड़ा-थोड़ा धन एक बड़ी धनराशि बन जाएगा, जिससे हम महंगे औजार भी खरीद पाएंगे। खेतों को मिलाने पर खेत की जोत बड़ी हो जाएगी। और उसने क्या कहा कि अगर जैसे छोटे छोटे खेत हैं, इनको जब हम मिला लेंगे, एक ही कर लेंगे, तो क्या होगा, हमारी खेत की जोत बड़ी हो जाएगी और सब एक साथ उस पर काम करेंगे, एक साथ धनराशि लगाएंगे, सबकी इकट्ठी हो जाएगी धनराशि थोड़ी थोड़ी करके। तो थोड़ी थोड़ी धनराशि भी इकट्ठी होकर ज़्यादा हो जाती है ना, तो ऐसे ज़्यादा धनराशि हो जाएगी तो ट्रैक्टर भी खरीद सकते हैं, महंगे औजार भी खरीद सकते हैं। ये सब चीज़ें घासीलाल ने बताई। तो खेतों को मिलाने पर क्या होगा, जोत बड़ी हो जाएगी। यदि ऐसा होता है तो हमारे खेतों की पैदावार जो है कई गुना बढ़ जाएगी और हमारी आमदनी भी बढ़ जाएगी। सबको उसके हिस्से के अनुपात में आमदनी का हिस्सा मिल जाएगा, मतलब जिसने जितना हिस्सा लगाया होगा पैसों में उसको आमदनी का वो उतने परसेंट हिस्सा मिल जाएगा। मेरे ननिहाल के किसान तो बहुत पहले ही ऐसा कर चुके हैं। ऐसा किसने कहा? घासीलाल ने। किसी उसके ननिहाल के किसान हैं वो ऐसा कर भी चुके हैं, तो इसलिए उसको ये अच्छा लगा विचार और उसने गांव वालों के सामने इस विचार को रखा। अब सभी किसान घासीलाल की बात से सहमत हो गए। उन्होंने आगे सामूहिक रूप से खेती प्रारंभ कर दी। और जब घासीलाल ने बात बोली तो सारे किसान इससे सहमत हो गए और उन्होंने क्या करा, सामूहिक रूप से खेती प्रारंभ कर दी। उनके खेतों की उपज कई गुना बढ़ गई। अनूपुरा के किसानों का जीवन ही बदल गया। इस तरह मिलजुल कर कार्य करना सहकारिता का आधार है। तो मिलजुल कर कार्य करना किसका आधार है? सहकारिता का आधार है। मिलजुल कर बड़े से बड़ा भी काम भी आसानी से किया जा सकता है। आपने देखा होगा कि जब कोई काम अकेला हमसे नहीं हो रहा होता है और जब हमारी कोई हेल्प कर देता है या मिलजुल कर हमारे साथ कोई हेल्प करवा देता है तो कितने ईजीली वो काम हो जाता है, हो जाता है ना। तो ऐसे ही मिलजुल कर जो बड़े से बड़ा काम है ना वो भी आसानी से हो जाता है। सबकी प्रगति तभी हो सकती है जब हम अपने लोभ को छोड़कर सबके लाभ के लिए कार्य करें। यह सहयोग की भावना से ही संभव है। तो देखिए क्या बताया गया है इसमें कि सबकी प्रगति कब हो सकती है, जब सब लोग अपना लोभ छोड़कर सबके लाभ के लिए कार्य करें। ऐसा नहीं कि सिर्फ अपना ही अपना सोचे, नहीं मेरा ही लाभ होना चाहिए दूसरे का नहीं होना चाहिए, तो तो फिर प्रगति संभव नहीं है। और सबकी प्रगति कब होगी, जब हम अपना लाभ छोड़कर दूसरों के लाभ के लिए कार्य करेंगे, और यह सहयोग की भावना से ही संभव हो पाता है। अब देखिए नेक्स्ट इसमें दिया गया है सहकारिता का अर्थ और महत्व। तो अब पढ़ेंगे हम सहकारिता का अर्थ। साधारण शब्दों में संगठित रूप से व्यक्ति आपसी सहयोग के साथ जो कार्य करते हैं उसे हम सहकारिता कहते हैं। देखिए सहकारिता किसे कहा जाता है, संगठित रूप से यानी एक होकर व्यक्ति जब आपसी सहयोग के साथ जो काम करते हैं ना उसे हम क्या कहते हैं, सहकारिता कहते हैं। अकेले व्यक्ति के पास इतने साधन नहीं होते कि वह अपना आर्थिक विकास स्वयं कर सके। यदि लोग आपस में संगठित होकर किसी कार्य को करते हैं तो बड़े और मुश्किल काम भी संभव हो जाते हैं। इस प्रकार लोग आपस में मिलकर अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने व विकास का प्रयास करते हैं। सहकारिता में समाज के निर्धनतम एवं कमजोर व्यक्ति का भी हित निहित होता है। तो देखिए सहकारिता जो होती है ना, इसमें जो समाज के निर्धन व्यक्ति हैं, गरीब व्यक्ति हैं और जो कमज़ोर हैं उनका भी हित होता है इसमें। ऐसा नहीं है कि इसमें केवल उसी को फ़ायदा हो होगा जो अमीर है या जिसके पास ज़्यादा पैसा है, तो ऐसा नहीं है कि उनको ही फ़ायदा होगा। सहकारिता वाली जो नीति अपनाते हैं तो उसमें जो निर्धन निर्धनतम है, गरीब हैं, कमज़ोर वर्ग हैं, तो उनको भी इसका फ़ायदा मिलता है। और देखिए सहकारिता का तो मंत्र ही क्या है, ये देखिए दिखाया गया है इसमें। सहकारिता का मंत्र है एक सबके लिए और सब एक के लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए सहकारिता के मूल तत्व। मूल तत्व में बात करें पहले नंबर के पॉइंट की, सहकारिता में सदस्यता स्वैच्छिक होती है। इसमें क्या होता है कि जो सदस्यता लेते हैं मेंबरशिप, तो वो स्वैच्छिक होती है, अपनी इच्छा पे डिपेंड करती है। ऐसा नहीं है कि मतलब ज़बरदस्ती नहीं है कि आप उसमें शामिल हुए ही हुए, आपकी इच्छा है आप सहकारिता में सदस्यता लें या ना लें, ये स्वयं आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है। एक पहला चीज़ इसकी ये है। दूसरा है इसका इसका संचालन एवं प्रबंध सभी सदस्यों की सहमति से होता है। इसमें ऐसा नहीं होता कि इसको एक ही व्यक्ति संचालित कर रहा है और उसी की चलती है, ऐसा नहीं है। इसमें संचालन और प्रबंधन जो है सभी सदस्यों की सहमति से होता है। तीसरा देखिए, सभी सदस्यों को एक जैसे अधिकार एवं अवसर प्राप्त होते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति ज़्यादा अच्छा है तो उसको ज़्यादा अच्छे अवसर मिल रहे हैं, अधिकार मिल रहे हैं और किसी को कम मिल रहे हैं, ऐसा नहीं है। इसमें सभी सदस्यों को एक जैसे अधिकार, राइट्स और अवसर प्राप्त होते हैं, ठीक है। फिर देखिए चौथा पॉइंट, इसमें आर्थिक उद्देश्य के साथ साथ नैतिक एवं सामाजिक उद्देश्यों को भी शामिल किया जाता है। तो देखिए इसमें आर्थिक उद्देश्य तो है ही है, इसीलिए काम किया जा रहा है कि ताकि अर्निंग सोर्स बढ़ाया जाए, है ना। आर्थिक उद्देश्य, धन कमाना, पैसा कमाना तो उद्देश्य है ही है, इसके साथ साथ नैतिक एवं सामाजिक उद्देश्यों को भी शामिल किया जाता है इसमें, ठीक है। फिर देखिए सहकारिता के मूल मंत्र हैं, तो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि सहकारिता का मूल मंत्र क्या है, तो ये आपको याद रखना है, एक सबके लिए, सब एक के लिए, और इसके अलावा सबके हित में ही हमारा हित है। पहला क्या है, एक सबके लिए या सब एक के लिए, ठीक है। दूसरा एक याद रखेंगे आप, सबके हित में ही हमारा हित है। इसके बाद देखिए सहकारी समिति का गठन, तो देखिए किन्हीं समान आर्थिक या सामाजिक हित वाले क्रियाकलापों के उद्देश्य से कम से कम पंद्रह व्यक्ति मिलकर एक प्राथमिक सहकारी समिति का गठन कर सकते हैं। तो देखिए सहकारी समिति का जो गठन है ये कैसे किया जा सकता है, तो किन्हीं समान आर्थिक या सामाजिक हित वाले जो क्रियाकलाप के उद्देश्यों से कम से कम पंद्रह व्यक्ति, कितने व्यक्ति, कम से कम पंद्रह व्यक्ति मिलकर एक प्राथमिक सहकारी समिति का गठन कर सकते हैं। वे उस कार्य के लिए अपने साधन या पूंजी समिति में लगाते हैं। और इसमें क्या किया जाता है, कम से कम होने चाहिए पंद्रह व्यक्ति, और वे क्या करते हैं, वे सदस्य जो हैं समिति के, वो क्या करते हैं, अपने साधन या पूंजी समिति में लगाते हैं। समिति का पंजीकरण सहकारिता विभाग से कराया जाता है। और जो समिति बनाते हैं इस समिति का पंजीकरण कहाँ से कराया जाता है, सहकारिता विभाग से करवाया जाता है। इसका संचालन सदस्यों में से ही चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा होता है। समिति के लिए सभी मिलकर कार्य करते हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि कोई एक ही कार्य कर रहा है, सभी मिलकर बराबर कार्य करते हैं। समिति के आय व्यय का उचित तरीके से हिसाब किताब रखा जाता है। और इसमें क्या होता है, जो भी समिति में खर्चा हो रहा है, आय व्यय हो रही है, जो भी आय हो रही है या व्यय खर्चा हो रहा है, तो उसका उचित तरीके से हिसाब किताब रखा जाता है। समिति अन्य स्थानों से भी ऋण और सहायता प्राप्त कर सकती है। इसके अलावा जो समिति है वो अन्य जगह अन्य स्थानों से भी ऋण ले सकती है, लोन ले सकती है, कोई सहायता प्राप्त कर सकती है। लाभ हानि में सभी सदस्य सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं। इसमें क्या होता है कि लाभ हुआ तो सभी में को बराबर बराबर मिलता है, है ना, और अगर कोई हानि हुई तो सभी सामूहिक रूप से उत्तरदायी। ऐसा नहीं है कि केवल लाभ हुआ तो वो एक का ही है और हानि हुई तो वो एक की ही है, ऐसा नहीं है। इसमें इसमें जो भी लाभ होती है या फिर हानि होती है, इसमें सभी सदस्य जो हैं सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं, ठीक है, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। आ, अपने उद्देश्यों के अनुसार सहकारी समितियां निम्नलिखित प्रकार से हो सकती हैं। उद्देश्यों के अकॉर्डिंग देखें तो सहकारी समिति के देखिए प्रकार बताए गए हैं, किन किन प्रकार से होती हो सकती है। पहली है कृषि सहकारी समिति, पहली है कृषि सहकारी समिति, दूसरी है दुग्ध सहकारी समिति, तीसरी है उपभोक्ता सहकारी समिति, चौथी है गृह निर्माण सहकारी समिति, पांचवी है सहकारी साख एवं बचत समिति और छठा है क्रय विक्रय सहकारी समिति। तो देखिए जो सहकारी समितियां हैं वो अलग-अलग तरह से बनाई जा सकती हैं, डिपेंड करता है कि उद्देश्य क्या है। जैसे कृषि से रिलेटेड है तो कौन सी समिति बनेगी, कृषि सहकारी समिति बनेगी। इस, इसी की तरह जैसे देखिए दूध से रिलेटेड है तो दुग्ध सहकारी समिति बन जाएगी। तो अलग-अलग है, जैसे गृह निर्माण से संबंधित है तो गृह निर्माण सहकारी समिति बन जाएगी। तो इस तरीके से उद्देश्य के अनुसार सहकारी समितियाँ इस प्रकार की होती हैं, ये प्रकार बताए गए हैं इसमें, इन प्रकार से बनाई जा सकती हैं। फिर नेक्स्ट देखिए, हमें दैनिक उपयोग के लिए कई तरह का सामान खरीदना पड़ता है। हम डेली खरीदते हैं, कुछ ना कुछ उपयोग होता ही है हमारा, तो दैनिक उपयोग के लिए कई तरह का सामान हम खरीदते हैं। कई बार व्यापारियों द्वारा हमें नकली या घटिया सामग्री दे दी जाती है और कई बार ऐसा भी होता है कि हमें नकली या घटिया सामग्री मिल जाती है, सामान मिल जाता है। जानकारी के अभाव में हमें इस प्रकार का आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। अगर हमें उपभोक्ता के हित संबंधी कानूनी प्रावधानों की जानकारी हो तो हम कई समस्याओं और आर्थिक हानि से बच सकते हैं। आइए अब हम उपभोक्ता सशक्तिकरण के बारे में चर्चा करेंगे। तो जो उपभोक्ता सशक्तिकरण वाला टॉपिक है इसको हम भाग दो में पढ़ेंगे और आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ रहे हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके साथ ही आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।